तो इसके लिए इए हमारे पास इक्वेशन तो बटा दोनों मेंसे आपने पढ़ा कि इसको पढ़ा है अब बता हूं को से मैंने कर रहे थिक अधिक टो दोनों मेंसे पहले कौं से क्वेशन पिक न चाह रहे हो तो दिखाना पाणे गापने from equation first equation first pick कर रहे हूं 2x plus 3y equal to 11 pick कर दी अब इस equation pick Q की है किसमझो Q पिक की है ताकि इससे हम यह तो x निकालेंगे यह भी y निकालेंगे क्या निकाला चाओगे x निकाला चाओगे ठीक है तो अगर x निकालना है तो y को वह भेजो यहाँ y 3y के साथ है है ना तो वहाँ जाकर minus करेगा क्योंकि वो इदर plus करा था simple चीज़ है तो x निकालना है pure x चाहिए हमें तो x के साथ ना कोई multiply में ना कोई divide में और ना कोई कुछ और फर्म होना चाहिए तो यहाँ multiply करना था अब आपने यह x की जो value है कहां से निकाली यह निकाली आपने equation number first से कहाँ place करोगे second place करोगे ठीक है अब सुनो on putting on putting x equal to 11 minus 3 y upon 2 in equation second इस value को equation second में place करने वाले है तो लिखिए 2x minus 4y equal to minus का 24 ठीक है minus का 24 अब क्या होगा जिसको दिक्कत है value place करने में जिसको दिक्कत है value place करने में यहाँ देख लेज़े ज़़े एक बार जखो तू तो ऐसी आएगा तू तो ऐसी आएगा हाँ तो x x की जगा पे क्या place करोगे अच्छा जी और यह तो ऐसी आएगा को दिक्कत है ठीक है ना सब सिग्ड़ प्लेस करते है equal to minus का 24 अब क्या होगा बिल्कुल 2 से 2 कट गया क्योंकि यह multiply में है यह divide में कैंचल हो सकता है क्या बचेगा 11 minus 3y minus का 4y minus का 24 बैटे मेरे कान में ना फौल दवाज नहीं पढ़ने जी है पुछे से जाना पने सका अच्छा तो 11 minus 3y minus 4 दोनों minus के ना तो minus minus का प्रस होगा कितना हो गया यह हो गया आपका 7y equal to minus का 24 7y equal to minus 24 अब देखो बैटा मैंना आप से starting में क्या का था कि अगर किसी equation में x है और y है तो उस equation में ना तुमें x मिलेगा और ना y मिलेगा तो क्या करेंगे हम जब यहाँ पर किया अब ऐसी equation तैयर हो गई है यहाँ पर x है यह नहीं क्या है y तो क्या मिल जाएगा y मिल जाएगा अब देखो नहीं जाना इसमें भी xy यहाँ भी xy यहाँ भी xy ना तुम मिलेगा x और ना मिलेगा y अब यहाँ देखिए सिर्फ क्या है y तो क्या मिल जाएगा ठीक है तो इसके लिए क्या करेंगे हम 11 को यहाँ बेज देंगे यहाँ पर 11 प्लस कर रहा है यहाँ पर मैनस करेगा कितना हो गया मैनस का 35 मैनस से मैनस कैंसल हुआ तो 7 यहाँ multiply यहाँ divide करेगा कितना y equal to 5 आ गया y आ गया अब y की value कहां place करोगे equation 3rd में 1st में 2nd में कहीं भी रख दो y की value कहीं भी रख दो का रखोगे 3rd में क्योंकि इसी तरह बना बनाया है हना अब देखे बड़ा on putting on putting y equal to 5 in equation number 3rd इसको लिखे पहले एक बार क्या x equal to 11 minus 3y upon 2 ठीक है 11 minus 3y की जगह में कितना आएगा 5y आगा बेटा upon 2 x equal to कितना 15 है ना कितना हो गया minus 4 upon 2 कितना minus 2 बार संद में आगई तो वाई कितना आया 5 और x कितना आया हमें एक उसने special equation कॉंस equation है यह वाली equation है ठीक है तो अब हम यहां पर से रखेंगे देखो मैं इसे यहां कर दो ऊपर है ना देखे from equation y equal to mx plus 3 ठीक है हमें m रिकान ना है तो y की जगाँ पर y की value कितनी है 5 तो 5 आगे बेटा x की जगाँ पर x की value कितनी minus 2 ठीक है बहुत से बच्चे बहुते हैं m संदमा रहा है यह 2 multiply कर रहा है सुनो बात हो क्या बोल रहो मैं कितना हो गया 1 है ना कोई कोशन ऐसा आएगा कि जो आपको फसाएगा जुरूर कोशन में इसलिए कह रहा हूं आगे पढ़िए अब सुनिया आप देखिए word problem करने का यह basic तरीका क्या है आप उसका sentence पढ़िए क्या पढ़िए आप उसका sentence पढ़िए sentence by sentence पढ़िए और यहां rough में पढ़िए जिसको rough बनाना आ गया इन कोशनों का उसके दिक्रत नहीं होती है ठीक है आप से कह रहा है वह the difference between two numbers is 26 कोई बुछे बूलेगा नहीं the difference between two numbers is 26 मतलब यह sentence पढ़िके यह तो समझ में आ रहा है कि दो number है दो नंबर कोalone नहीं करते हैं हम एक नंबर को ए मार लिया और हम एक नंबर को आ लिया वी अटना sentence पढ़ कि की समझ में रहा रहा है कि बाटां दो number तो है에 एक नंबर को एक्सआः मान लिया एक नंबर को बीमान लिए सुनेगा फिर आफसे कह रहा है अगर मैंसे फिर से देखताहूं हुआ है कि the difference माने क्या होता है अंतर मतलब माइनस मतलब दो नंबरों का माइनस यह call looking मेंस इनकी भी जागा मैनस अफसे कह रहा है कि dzięki Macedo का माइनस कितना है 26 अब इन्हीं कुशन में आपको में बताऊँ छित्क क्या होती है जहां पर भी आपको इस दिखाई देगा आर दिखाई देगा हाँ मुझे विल है प्लक्स स्था अब इकवर ह tension को मैं आपको झाल रहो एक ठीक है तो और वास्न वाटी है दिखाई देगा between the two numbers sentence पढ़के यह समझ में आया कि एक दो नमबर तो है लेकिन उनकी बीच क्या रिलेशन है वो कह रहा उसने आपसे कहा कि दा difference difference यह माइनस between the two numbers दो नमबरों के बीच का माइनस 26 है इस है चक्रो चक्रो कितना है 26 है आगे बात समझ में तो यह बनी आपकी पहली कोईशन ठीक है चलिए यह रफ में जुरू बनाना बटा रफ काम आपको आना चाहिए आगे पढ़ता है अब यह आगे काम करेगा सुनिए वन नमबर मत दोनों में से कोई एक कोई मत कोई चौश ही नहीं मारे लो नमबर इस यह इजमाने कुल टू वन नमबर इस त्फिरी टाइम अर्छे शौनिंटी अमाने मल्टिप्लाए त्फिरी टाइमस दा अधर मतलब अधर अधर मिनदा laugh जाओं अन्र यह डोनों में से कोई भी एक नमबर डूसरी डंबर का तीन गुना है निसन स्मारा का अ यहए मैंने कर दिया आपनी आपनी और मैंने pillars इसे बनाई है मैं तो दूसरी reston ऐसे नहीं बनाओंगा यह क्यूंकि दूसरी क्वेस्ट जो है पहली इकॵेस्टन बेंट कर रही है उसने क्या वन नमबर मैं हम पे चौइस है कि वन नमबर इस थिरी टाइम भादर में एक नमबर जो भी एक उठा लो कोई भी मैंने यह उठा दिया कि कोई भी एक नमबर दूसरे का तीन गुना है लेकिन आपसे फिर भी बोल रहा हूं चौइस हो है महले पास लेकिन अगर मैं इसको ऐसा हुआ है इस Вид grass नर्द बना सक्कता प्रेंशने क्यों इस से क्या उसन सी निकल रहे है कौन नुमबर बड़ा है उसन गुक्य इसी प्रिठाउय कोंबर बड़ा है विए जो है बी का तीन गुना है अगर वी दो प्ल्स हैं यह दो रखो न और झानल रे आप अगर यहां पर मैंस एक और चब्स तब यह गल्द होता और यह सही होता चीजों को समझें चीजों को समझें चलो यह तो बताना मेरा काम था बता दे मैंने आपको है ना अब इसे करने के काम सुपर रफ में जरूरर करना बेटा ठीक है वर्ल्ड प्रॉब्लम कुछ नही है यार खाली यह आपको समझना है सेंटेंस को और मैं आपको यह समझा भी रहा हूं कि सौल करना है ठीक है अब सुनो देखिए इसका सॉल्यूशन क्या होगा माही यहां फोकस करो क्या होगा देखो लेट दा फस्ट नंबर भी एक्स ठीक एंड दा सेकिंड नंबर भी खाला ममना अधा मर्जी आउटेर अग्चर्मान लोग अब अपार्डिंग टुक्रिशन उसने क्या बोला कि दो नंबरो का डिफेंश कितना है 26 है लुब है इनका डिफेंश कितना है 26 है प्रबलम चलिए पड़ते है एक क्वेशन नंबर फस्ट एक्वेस नंबर फस्ट ब according to condition क्या कि दोनों में से कोई भी है कौन से लिंगे एक्स लिंगे यूंकि अब एक्स मैनस कर रहा ना यानिकी एक्स बड़ा है यानिकी एक्स इकोल टू क्या थिरी इंटू वाई समझे एक्स नमबर सेकेंड वो कहारा कि रहें फाइंड देंग देंगे मतलब एक्स निकालो और य निकालो एक्स निकालो और वाई निकालो पीछ बाते और ही ना हो जाएगा वह तो है थी और य बीच में सिंबल नहीं तो मल्टीले बोलते बटा ठीक है थी थी वाई को दिक्शा निका देखो अच्छा सुनी अब करना ही नहीं है पहले से सब हो रखा वो तो क्या करोगे एक्वेशन फर्स्ट में एक्स की जगाब पर रखो इसे नहीं से महारा ठीक है हर्स ओके अब देखें अब सुनिए बेटा ऑन पुटिंग ऑन पुटिंग एक्स एक्वाल टू थिरी वाई इन इक्वेशन नमबर फर् ठीक है एक्स की जगां में क्या दिवाई देखो बटये कितना इसी नहीं हो गया माइनस करेंगे कितना होगा तो इक्वाई इकूल टूटिशीच टू मल्टिप्लै कर रहा है वहां पे डिवाइड करेगा कितना हो गया तो बैट्टा वाई कितना अगया ठाटीन अभी रु एक्वेशन सेक्वेशन सुन लो पहले सुन लो सेकेंड में या फर्स्ट में कहीं भी रखो कांगा आपका अंसर निकल के आज आएगा ठीक है चलिए अब रखते हैं आउन पुटिंग वाई एक्वेशन नमबर इसको लिखे पहले एक बार बेटा एक्स माइनस थीवाई एक्स एक्वेशन टू फृवाई ऑके अब त्रियासी रहेगा इसके बीच में मल्टिप्लाइशन होता है वाई कितना है थार्टीन है कितना गया थार्टीनाइन संग्मा तो अब एक फाइनल स्टेटमेंट देना पड़ता है इन को शनों में क्या विटा फॉस्ट नम्बर इस थाटीनाइन ओके ओके एंड एंड यह सेकिंड नमबर इस थाटीन ओके तंडिशन फॉलो हो रही है कि नहीं हो रही है अगर मैं बड़े नमबर से इसको माइनस करूं कितना आएगा 26 आएगा चकलो देखिए आफ से कह रहा कि दा लार्जर ओफ टू सप्लिमेंटरी एंगल्स एक्सीड दा स्मॉलर बाइटीन डिग्री फाइंड फाइंड देम वाइस उपर देखना अब सुनो पहली बात तो यह कि आपको यह पता होना चाहिए कि किसे बोलत सब्सक्राइब क्या होता है इसका मतलब क्या है कि आपके पास आपस दो एंगल है क्योंकि सप्लिमेंटर भी बनेगा जब होंगे आपके एंगल कैसे वाले माना एक एंगल डिग्री दूसरा एंगल बी डिग्री और इसका जो सेंस है वो क्या बोलता है कि दो एंगल का सम वन एट्टी होता है सप्लिमेंटरी जहां भी दिखेगा वह सिंगल वर्ड का मतलब क्या है कि आपके पास दो एंगल है और दोनों एंगल कौन कौन से कुछ भी हो सकता है क्या पता यह जीरो हो जाए और एक संस्ती हो जाए सब्सक्राइब क्या पता दोनों बराबर हो जाएं आगे समझ में सम्तिक्तों अज़िए 180 दोनों बराबर भी हो सकते हैं एक जीरो सकता है या एक प्लस कुछ भी 179 पर इंका सम इतना आना चाहिए और आएगा अगर उसने सप्लिमेंटरी लिखके दिया है तो आएगा चलि अब यहां पर दो एंगल तो ड्रॉ किये हमने मैंने बोला दोनों एंगल आपके एक्वल भी हो सकते हैं इक्वल भी हो सकते हैं बट इस कोशन में दोनों एंगल एक्वल नहीं होंगे क्यों नहीं होंगे उसने बोला हुआ है उसने जिकर करा हुआ है कि यह स्मॉलर बोला उ यानिकि एक एंगल बड़ा है और एक छोटा है आगे बाद समझ में मैं इसने कहा रहा हूं कि वर्ड प्रॉब्लम या वैलियो स्किल बेस्ट कोश्चन को डंग से पढ़ना पढ़ना चाहिए ऐसे बूग खोली बाद रट्टा मार भूदा होगे और अगर समझ भी गए हो तो उसको इस प्रकार से समझिए कि आगे आने वाले कुश्चन में आप उसे अपलाए भी कर सको तो यानिकि यह केस तो गया यह केस तो गया अब एक काम करते हैं यानिकि इसमें बोला हुआ है कि एक एंगल बड़ा है और एक एंगल छोटा हम एक काम करते हैं हम एंगल एक बी एक्स डिगरी के एंड लेट दा इस्माफलर एंगल भी वाइड दिगरी ओकैव पैटा है एंडला आगे दिखने हैं शुक्याratos रहा है supplementary ठीक है तो देखो फ़र दिखा देखा देखो बोथ एंगल्स बोथ एंगल्स आर वट सप्लीमेंटरी एंगल्स सप्लीमेंटरी एंगल मतलब इन दोनों का सम क्या होगा यास अनिकी X डिग्री प्लस Y डिग्री एक्वर्ट कितना 180 डिग्री ठीक इतना बॉइज गर्स चलिए एक्वेशन नुमबर फर्स्ट अब लिखने मन करो कोई नहीं जहां पर हो छोड़ दीजिए कोई कती बटा यह समझगे आप लोग कोदी कती नहीं इसमें चलिए अब आगे बढ़ता है आगे का बोल आप से अब सुनो बटा सप्लीमेंटरी सौनो यह एक्वेशन से अबनी सब्सक्राइब नीस को सुब्सक्राइब में अब म temporarily सब्सक्राइब सरुव हो आठारह, कितना अठारह, जैसना सिंपल से बाद से बात, मैं न बोला, अजय इसली आज़व, आजय कोशित कैसे बाद नाम क्या है, कब दो बच्छे अच्राइट 20% पैर मालिक पिहां चले पर इस यूच्चा है नाम वन्यक्राम सचिन भाइघ यह ठो घोगे बड़ा है लेकिन कितना बड़ा है कितना बड़ा है मैंने बल July कि once age, once age exceeds by Sachin age, by four, या by two, मतलब, जो Sachin की age है न, वो, सुरी, जो once की age है, वो Sachin की age से दो साल बड़ी है, तो exceed जहाँ पड़ोगे, एकसीड जा पड़ोगे वहाँ पर, प्लस करोगे, प्लस करोगे, exceed by 18, मतलब, जो बड़ा एंगल है, सुनिए बटा, जो बड़ा एंगल है, कौन से माना बड़ा, एक से माना, जो बड़ा एंगल है, वो, छोटे एंगल से, कौन से माना, y, सुनिए, बड़ा एंगल, छोटे से अब देखो नमल सी बात है एंगल बड़ा है ना लेकिन कितना बड़ा है कि अच्छा रहा है बड़ा मतलब प्लस और 20 लगा दो एक्वल टू दो यहां पर होगा लिखा हुआ कुछ सैंस बन रहा है क्या क्यों होगा नहीं आप सुनने मैं आप से इते का रहा हूं सुनिए पर चला या सुनिए पहले उसने बोला कि जो लार्जर एंगल लार्जर एंगल एक्सीड दा इसने बड़ा एंगल ना वह छोटे एंगल सी 18 ज्यादा है एक्सी और ना तो क्या इंगा यहां कि यहां कि यूश क्तुना दो तब एक्स कितना होगा बताओ एक्स बड़ा है निया नीया उसने एक साइंस क्या बन रहे इसका दे लाजर उप्टू सप्लिमेंटर्री एंगल दो सप्लिमेंटरी एंगल वो चोंटे से 18 जादा है अन्द मा गया तो हमेसा यह बड़ा नंबर है और यह छोटे नंबर से 18 ज्यादा करेंगा क्यों करेंगा यह वंस है तो इसकी 16 साल है है 14 तो 14 प्लस तो मैं वह तो कर रहा हूं यह यह वंस है यह सचीन है मैंने क्या बोला कि सचीन से दूसल बड़ा है बनगे कुछ सभी सब्सक्राइब अभी डाउट हो रहा है अब सभी बटा देखो ना आप ना मैं इसलिए कहा रहा हूं कि वैल्यू बेस्ट कोश्चन या फिर वर्ल्ड प्रॉल्ड जंसे करना अचा जो यहां पर कि कि बड़ा नंबर छोटे नंबर से 18 जादा है एक शीट बोल रहा है ठीक है ना तो चलिए अब यहां देखने इसको मैं इसलिए कहा रहा हूं पढ़ते वक्त नहीं बात नहीं जी बिल्गुल भी यहां फोकस करी आप लोग तो अपसे से देखना क्या अकॉर्डिंट कोश् कर दिंगे इसके लिए यह आयो सब्सक्राइब यह यह भी बना गुणाया अगया और बना बॉनाया सेकिंद माल लेंगे इसको क्या करींगे हमें एक्स की बेलिए मिल गई है की वैलउ को एक्वेश्यं में प्लेस करेंगे ठिक है ओन पुटिंग ऑन पुटिंग एक्स डिगरी प्लिटू वाई दिगरी प्लस 18 इन एक्वेश्यं फ़र्स यह पोछोड़ी आप लोग इसको लिखे पहले एक बार एक्स डिगरी प्लस y डिग्री इक्वल टू 180 डिग्री अची जगां पर क्या यह रखा कुशी और 18 यह वाई पहले से ही यह वाई क्या है वाई पहले से तो यह इदर डिवाइड कितना एक्टी वन डिगरी तो वाई कितना आ गया आई वाँ समझ में अब वाई की वैल्यू कहां प्लेस करोगे सेकिंड में फर्स्ट में कहीं रख दो बोलो सब्सक्राइब फ्रॉम एक्वेशन सेकिंड और एक कहां है यह रही किसेकिंड क्या एक्ष डीगरी प्लस घ्रांग उन्फ टो एक्स कि जगें डिखोंगे disturbर आप दोखोंब्र देख नहीं प्लस 81,1 यथा तो यह आपके वाइद